हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल BRISHTI IAS पर स्वागत है। दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि आज 4 जनवरी 2024 है और आज G S two sixty nine B P S C mains का जो जो आपको पता है कि sixty nine B P S C mains चल रहा है, जो कल था वो जनरल हिंदी था और आज जो है ये जनरल स्टडीज़ वन का पेपर था। दोस्तों ये परीक्षा संपन्न हो चुकी है और देखिए पेपर बहुत अच्छा ही गया है, लेकिन देखिए होता क्या है कि दोस्तों कि बाकी सब तो ठीक है, लेकिन जो दोस्तों ये जो शॉर्ट क्वेश्चन है तो ये अनकन्वेंशनल आता है, बाउंसर टाइप का है, तो इसमें बस यही है कि आप जो जानते हैं लिख दीजिए, बाकी को पता है कि रिलेटिव कंपटीशन है, बहुत इसमें कोई चिंता की बात नहीं है। और जो बहुत बहुत सारे बाउंसर सवाल आए थे मैं आपको बताऊंगा। जैसे देखिए देखिए सब तो मैं आगे आगे बताऊंगा दोस्तों। देखिए सबसे पहले देखिए ये दोस्तों ये दो मेरा चैनल है, ये BRISHTI IAS। दोस्तों अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, और जो पहले से है मेरे चैनल पर दोस्तों तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों देखिए बढ़ते हैं आगे प्रश्न की तरफ। देखिए ये प्रश्न देखिए दोस्तों, ये शॉर्ट क्वेश्चन है, आपको पता है कि पहला और चौथा जो दोस्तों कंपलसरी होता है शॉर्ट क्वेश्चन होता है नया पैटर्न में, 68 से जो पैटर्न नया हो गया। ये दोस्तों ये देखिए खंड वन सेक्शन वन में देखिए क्या आया था दोस्तों, इंडियन काउंसिल एक्ट अठारह सौ बानवे आया था। दोस्तों को पता है कि 68 जो परीक्षा हुई थी जो सबसे पहले नया पैटर्न पर दोस्तों हुई थी, उसमें दोस्तों आया था अठारह सौ अंठावन, अठारह सौ अंठावन एक्ट के बारे में आप पूछा था। और देखिए उसी पैटर्न पर देखिए दोस्तों इंडियन इंडियन काउंसिल एक्ट अठारह सौ बानवे, तो ये थोड़ा सा अनकन्वेंशनल है दोस्तों। जनरली जो स्टूडेंट है वो उन्नीस सौ पैंतीस का अधिनियम या उन्नीस सौ उन्नीस या उन्नीस सौ नौ का तैयारी करते हैं या अठारह सौ इकसठ का, लेकिन दोस्तों ये पूछ दिया इंडियन काउंसिल एक्ट जो भी है दोस्तों अठारह सौ बानवे, तो जो भी है इसमें जितना जानकारी था हमने लिखा है। ये ये थोड़ा सा बाउंसर था, ये तो कोई बात नहीं दोस्तों, यही हो गया। दूसरा दोस्तों संथाल अपराइजिंग, ये तो ऑलरेडी मैंने बताया था कि आने वाला है संथाल या मुंडा, दोस्तों ये तो निश्चित रूप से तय था कि आएगा, तो ये इसमें लिख दिया दोस्तों। इसमें दोस्तों हल्का सा पहले क्षेत्र के बारे में बता दीजिए दामन को, फिर आपको लीडर बता दीजिए सीधो कानो। उसके बाद दोस्तों आप सीधे संथाल विद्रोह के कारण पा जाएगा, कारण पॉइंट वाइज में गिना दीजिए, चार पांच कारण दोस्तों होता है जो आपको पता है, आर्थिक, राजनीतिक, सामाजिक, सांस्कृतिक, तत्कालिक। उसके बाद दोस्तों परिणाम बता दीजिए, संथाल परगना संथाल परगना जिला बना, फिर संथाल परगना संथाल परगना काश्तकारी अधिनियम अठारह सौ छिहत्तर, ये सब जो उसमें लिख देना था दोस्तों। बाकी इसका थोड़ा बड़ाई कर देना था वो ठीक ही। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सिंपल, ये भी सिंपल था, चंपारण सत्याग्रह। देखिए दोस्तों चंपारण सत्याग्रह यहाँ पे है, ये भी सवाल जो था गेस था, मैंने आपको, आप देखेंगे तो मैंने बताया था कि आपको पता है कि चंपारण सत्याग्रह भारतीय स्वतंत्रता संग्राम का एक निर्णायक मोड़ था, इस पर कितने बार सवाल आ चुका है, तो उसी कड़ी में दोस्तों ये सवाल आया है। ये भी सवाल मैंने आपको बताया था गेस में, आप, आप जाकर मेरे वीडियो देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों देखिए art and architecture of Mauryan period, दोस्तों मौर्य कला आ गया है दोस्तों, लेकिन इसमें देखिए केवल वास्तुकला और कला पूछा है। तो दोस्तों वास्तुकला में मैंने लिखा है वही कुम्हरार का जो राजप्रसाद है, जो चंद्रगुप्त मौर्य का जो सभा भवन था, वो उसके बारे में मैंने लिखा है। उसके बाद दोस्तों अशोक का स्तंभ, स्तूप दोस्तों फिर पाषाण वेदिका लिखा है। और ये दोस्तों और कला में जहाँ तक है दोस्तों वो मैंने लोक कला लिखा है, यक्ष यक्ष यक्षिणी दीदारगंज वाला जो है दोस्तों होता है। और उसके बाद जो, जो दोस्तों ये आपको दिगंबर जैन, ये सब मैंने लिखा है, थो, थोड़ा बहुत पिक्चर भी इसमें बना दिया है दोस्तों। इसमें समय तो बहुत कम रहता है, पता देखिए दोस्तों कितना नंबर का था, सात नंबर का था। तो सात नंबर में मौर्य कला को लिखना थोड़ा चुनौतीपूर्ण हो जाता है क्योंकि हम लोग लंबा लिखने का आदत है। तो दोस्तों ये आपको हो गया, ये मैंने लिख दिया है। उसके बाद दोस्तों cave painting of eastern India in ancient period, दोस्तों प्राचीन कला में पूरी भारत की गुफा चित्र। दोस्तों आपको पता है कि सिक्सटी एट BPSC जो हुई थी उसमें क्या दोस्तों पूछा था आपको कि पूर्वी भारत, पूर्वी प्राचीन काल में पूर्वी भारत के दोस्तों गुफा बिहार आया था दोस्तों। तो देखिए यहाँ पर जो सवाल जो है उसी पैटर्न पर है, लेकिन थोड़ा सा चेंज है। तो ये थोड़ा सा था, मैंने इसमें लिख दिया दोस्तों, तो कुछ याद नहीं आ रहा था, लेकिन फिर भी मैंने भीमबेटका का चर्चा की है। और दोस्तों ये सब मैंने जो दोस्तों आता था कुछ कुछ सवाल दोस्तों को पता है बाउंसर होते हैं, उसमें आपको जो ये सवाल यही कि इसमें सवाल नहीं छोड़ना चाहिए, जो इतना जो आता है लिख दीजिए, अगर लिखेंगे तो ही एक दो नंबर मिलेगा, अदरवाइज अगर छोड़ देंगे दोस्तों तो जीरो नंबर। दोस्तों जी, जो जिसमें अच्छा से आता था दोस्तों, जिसे आपको संथाल विद्रोह, चंपारण सत्याग्रह, मौर्य कला, इसमें मैंने बहुत अच्छा से लिखा है, ताकि इसमें अगर आठ नंबर में है तो मान लीजिए पाँच नंबर भी दे दो तो बहुत ज़्यादा है। और ये बाकी जो दोस्तों ये वाला हुआ या ये लास्ट वाला हुआ, इसमें जितना आता था वो मैंने लिख दिया है, ठीक है, जो भी मेरी जानकारी जो मेरे दिमाग में आ रहा था। तो अगर मान लीजिए दोस्तों दो, दो से तीन नंबर भी आ गए तो बहुत है, ठीक है दोस्तों। चलिए दोस्तों ये आपको पता है कि आठ या सात नंबर का होता है। देखिए दोस्तों दूसरा क्वेश्चन जो है ये था इसमें कि प्राचीन काल, ये सेकंड वाला क्वेश्चन दोस्तों, ये अड़तीस नंबर का सवाल था। प्राचीन, देखिए प्राचीन काल से बिहार शिक्षा और अध्यात्म का केंद्र रहा, इसकी विस्तृत व्याख्या कीजिए। दोस्तों ये थोड़ा सा अनकन्वेंशनल सवाल था क्योंकि इस, इस प्रकार के लाइन लेंथ पर तैयारी नहीं करते हैं स्टूडेंट। देखिए इसलिए, इसलिए मैंने इसको छोड़ दिया। देखिए इसको मैंने बी, इसका बी मैंने लिखा है, चंपारण नील आंदोलन का मूल्यांकन कीजिए तथा भारतीय स्वतंत्रता संघर्ष पर इसके प्रभावों का वर्णन कीजिए। Evaluate the Champaran indigo movement and explain its impact on the Indian freedom struggle. दोस्तों मैंने बहुत अच्छे से लिखा है, मैंने इसका तैयारी किया था। तो ये जो है मैंने चंपारण सत्याग्रह जो ये देखिए, देखिए दोस्तों यहाँ भी वही बात है, यहाँ भी शॉर्ट क्वेश्चन में पूछा है उससे, उसी से रिलेटेड, तो मैंने इसको बहुत अच्छा से लिखा है। डायग्राम मैप जो होता है दोस्तों मैंने जो है इसमें इंक्लूड किया है। अब दोस्तों देखिए तीसरा क्वेश्चन है, देखिए ये देखिए तीसरा क्वेश्चन, ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस आंदोलन के उदारवादी चरण के योगदान का आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए। और इसमें अथवा में था दोस्तों बिहार में आधुनिक शिक्षा के विकास और उसके प्रभाव को रेखांकित कीजिए। दोस्तों बिहार में जो development of modern education in Bihar and impact, ये भी थोड़ा सा अनकन्वेंशनल क्वेश्चन था। जनरली लोग तकनीकी और तकनीकी और जो है दोस्तों तकनीकी शिक्षा और वेस्टर्न एजुकेशन के करते हैं इसमें तैयार, लेकिन ये आ गया था मॉडर्न एजुकेशन, तो मैंने इसको छोड़ दिया दोस्तों। देखिए मैंने ये किया, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के उदारवादी चरण के योगदान का आलोचनात्मक परीक्षण किया। मैंने इसमें लिखा सबसे पहले अठारह सौ पचासी में स्थापना हुई थी। उसके बाद दोस्तों जो अनुनय विनय जो ये लोग लिखते थे, दादा भाई नौरोजी, ये सब तो मैंने इसका चर्चा की है, मैं लिख दिया है जितना आता था जैसे भी आता था। तो दोस्तों इस प्रकार देखिए मैंने पहला जो शॉर्ट दिए तो लिखना ही था, मैंने पूरा लिख दिया, जिसमें से ये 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 बहुत अच्छा से लिखा है और इसमें जो जो भी आता था मैंने लिखा है। उसके बाद दोस्तों बहुत ही अच्छा से लिखा चंपारण सत्याग्रह, और ये फिर मैंने तीसरा का ये लिख दिया है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के आंदोलन के उदारवादी चरण। ठीक है दोस्तों, अब के ये दोस्तों खंड सेक्शन टू, दोस्तों इसका जो करंट अफेयर्स का था, करंट अफेयर्स का बहुत बाउंसर था, ऐसी उम्मीद नहीं थी लोगों को, लेकिन फिर भी दोस्तों आया है तो तो लिखना ही था, क्योंकि पर अगर छोड़ते हैं तो जीरो नंबर मिलेगा, ठीक है, और कुछ लिखेंगे तो दो, दो या तीन नंबर ही मिलता तो बहुत है, ठीक है, क्योंकि आपको पता है कि कंपटीशन क्या होता है, रिलेटिव होता है। तो दोस्तों देखिए, देखिए यहाँ पर क्या है कि explain the concern of the Supreme Court of India on combating gender stereotypes. ठीक है दोस्तों, तो मैंने यही आपको मैंने लिखा है इसमें सबरीमाला केस जो हुआ था या तीन तलाक हुआ था, इसमें सुप्रीम कोर्ट ने बहुत महत्व ऐतिहासिक फैसला दिया, उसको मैंने यहाँ कोट किया है। और दोस्तों मैंने ये भी बताया है कि एस डी जी फाइव जो है जेंडर इक्वालिटी, जेंडर इक्वालिटी की बात करता है, उसको मैंने लिखा है। तो इस प्रकार जो दोस्तों आ रहा था मैंने लिख दिया है। ऐसे इस प्रकार के सवाल को लेकर कोई तैयार नहीं रहता है, लेकिन फिर भी आ गया तो दोस्तों लिखना ही है। दूसरा दोस्तों देखिए, एग्जामिन द रिलेवेंस ऑफ भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता 2023। तो दोस्तों आपको पता है कि देखिए मुझे ये हल्का याद था दोस्तों कि जो आपको पता है कि तीन जो है I P C, C R P C और एविडेंस एक्ट में संशोधन किया है, तो मुझे याद था दोस्तों कि ये C R P C nineteen seventy three का रिप्लेसमेंट है, इससे रिप्लेस किया गया है। तो इसके बारे में बहुत लिखा है, जो भी याद आ रहा था अच्छे से, जो भी मैंने पढ़ा था तो उसको उतना अच्छा से तो या दोस्तों नहीं किया था, लेकिन फिर भी दिमाग में इतना आ गया था कि सी आर पी सी का ही है, और तो थोड़ा बहुत जो है ये आइडिया था मैंने वहाँ लिख दिया दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, evaluate of role of artificial intelligence in decision making process of the legislative institution. ये भी दोस्तों सवाल जो था एक्सपेक्टेड नहीं था, बाउंसर नहीं था, फिर भी मैंने इसको लिखा, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का डेफिनेशन इसमें दिया है और किस प्रकार जो है गति बढ़ेगी दोस्तों डिसीजन मेकिंग में, त्वरित त्वरित गति से डिसीजन होगा, मैंने उसको सारी बातों को लिखा है यहाँ पे। दोस्तों देखिए डी देखिए यहाँ पर, describe the parameters and impact of global wage report दो हज़ार बाईस तेईस। ये दोस्तों I L O का रिपोर्ट है, मैंने भी बहुत अच्छा से तो नहीं कहेंगे दोस्तों क्योंकि ये भी अनएक्सपेक्टेड था। मैंने यहाँ लिखा है कि कोविड नाइन्टीन के कारण जो है मजदूरी मजदूरी दर कम हुआ है और जो लैंगिक विषमता है महिला पुरुष के वेतन में वो, वो दोस्तों बहुत ज़्यादा मतलब उसको कह सकते हैं कि उसमें खाई पैदा हुई है, गहरा हो गया है जो विषमता है। इस प्रकार जो भारतीय मजदूरों का जो है वेतन कम हुआ है, इन सब बातों को मैंने लिखा है यहाँ पे। दोस्तों लास्ट जो था, what are the basic provisions of the foreign trade policy 2023 regarding export promotion initiative. हाँ दोस्तों ये तो इकोनॉमिक्स का सवाल था, मैंने पढ़ा था दोस्तों। इसमें आपको पता है कि दोस्तों जो टारगेट है 2030 तक दो ट्रिलियन डॉलर जो है निर्यात का टारगेट है भारत सरकार का दोस्तों। तो मैंने इन सारी बातों को लिखा है कि रोजगार पैदा करेगा, बैलेंस पेमेंट को सही करेगा, ठीक है दोस्तों। तो इन सब बातों को मैंने लिख दिया है, ठीक है। अब दोस्तों चलिए ये आते हैं पाँच का A, provide a brief overview the Manipur crisis. दोस्तों देखिए क्या है कि मणिपुर संकट की संक्षिप्त जानकारी प्रदान कीजिए। आपकी दृष्टि में प्रजातीय धार्मिक संघर्ष का राष्ट्रीय राजनीति के परिदृश्य पर क्या संभावित प्रभाव हो सकता है, टिप्पणी कीजिए दोस्तों। मैं मैं इस, इसके बारे में श्योर नहीं था, तो मैं, मेरा जो पकड़ था दोस्तों, मैंने इस बार मैंने जी ट्वेंटी का तैयारी किया था मैंने मैंने आप दोस्तों बहुत अच्छी बात है कि मैंने आपको गेस पेपर में बताया था करंट अफेयर्स का। आप देखेंगे मेरे वीडियो जाकर पुराना वीडियो को मैंने बोला था दोस्तों कि जी ट्वेंटी पर सवाल आएगा। हालांकि सिक्सटी एट में भी दोस्तों आया था, लेकिन दोस्तों उस परिस्थिति में आया था जब जी ट्वेंटी का बैठक भारत में नहीं हुआ था, होने वाला था, उसको लेकर सवाल आया था दोस्तों। लेकिन ये जो सवाल दोस्तों कि जी ट्वेंटी का जब बैठक हो गया उसके बाद ये सवाल आया। मैंने बहुत से आपको बहुत बार बताया था। तो दोस्तों इसमें यही लिखना था कि क्या कह रहा है दोस्तों, यहाँ पर हिंदी इसका पढ़िए कि एक मिनट रुक जाइए दोस्तों। हाँ, यह कैसे प्रतिबिंब प्रतिबिंबित होता है कि जी ट्वेंटी में भारतीय नेतृत्व भारत प्राचीन दर्शन वसुधैव कुटुंबकम विश्व एक परिवार के रूप में का पालन करने के लिए प्रतिबद्ध है। भारत की जी ट्वेंटी में वैश्विक सहयोग एवं विकास में योगदान में योगदान भूमिका के दर्शन के साथ कैसे समर्पित। दोस्तों मैंने बताया कि जी ट्वेंटी जो है भारत के नेतृत्व में नई दिल्ली में पिछले साल संपन्न हुई, जिसका जो थीम था दोस्तों one earth one family one future. दोस्तों उसके बाद मैंने वसुधैव कुटुंबकम के बारे में लिखा कि किन किन बातों से दोस्तों को पता है कि जो है ग्लोबल बायोफ्यूल अलायंस का स्थापना किया गया है, ताकि जो है दोस्तों आपको जो है क्लाइमेट चेंज से जो होने वाले नेगेटिव इम्पैक्ट कम हो जाए। उसके बाद मैंने चर्चा की है कि अफ्रीकी यूनियन को दोस्तों जी ट्वेंटी में शामिल कराया है भारत ने। तो ये आपको क्या दोस्तों दर्शाता है कि भारत जो है सभी महादेश सभी देशों को समान रूप से चाहता है कि सभी देश प्रगति करें, इसलिए अफ्रीकी यूनियन को शामिल किया जिसमें पचपन देश है, तो भी एक बहुत अच्छी वसुधैव कुटुम्बकम का रूप है। दोस्तों जो रसिया यूक्रेन वार हो रहा है उसको लेकर भारत ने दुख जताया है और चिंता जताई है और उसको समाप्त करने की कोशिश किया है। तो दोस्तों उसी तरह कोविड के समय वैक्सीन जो है जी ट्वेंटी वैक्सीन जो अलायंस था वो भी मैंने इन सारे बातों को मैंने लिखकर मैंने बताया है कि किस प्रकार जो है भारत जो है दोस्तों वसुधैव कुटुम्बकम का पालन के लिए प्रतिबद्ध है। तो मैंने ये सारे दोस्तों बता दिया। उसके बाद दोस्तों मैंने इसमें ये भी लिखा है दोस्तों एस डी जी गोल्स को प्राप्त करने के लिए भारत पूरा प्रयत्नरत विश्व के देशों के साथ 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 चल रहा है। और आपको पता है दोस्तों कि ये आपको क्या इसे बोल सकते हैं दोस्तों, हाँ संयुक्त राष्ट्र संघ सुरक्षा परिषद दोस्तों उसमें भी सुधार के लिए भारत जो है आपको पता है कि जितने भी ग्लोबल साउथ के देश हैं उन लोगों के साथ मिलकर जो है सुरक्षा परिषद में सुधार के लिए भी प्रयासरत है। इस प्रकार दोस्तों इन बातों से मैंने सिद्ध करने का लगभग दस बारह पॉइंट सिद्ध करने की कोशिश किया है कि किस प्रकार जो है वसुधैव कुटुम्बकम के दर्शन भारत विश्वास करता है और सभी देशों को लेकर वैश्विक सहयोग एवं विकास में योगदान कर रहा है। ठीक है दोस्तों, चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन के तो बढ़ते हैं कि व्हाट देखिए भारत की सब ये यूनिफॉर्म सिविल कोड पर था दोस्तों, ये तो तैयार था मेरा।
तो मैंने आपको पहले ही बोला था कि सब दोस्तों की चर्चा में ही है, आएगा। देखिए यहाँ पर क्या लिखा है कि भारत की समृद्ध विविधता को ध्यान में रखते हुए भारत में एक समान नागरिक संहिता को लागू करने के पूर्वानुमानित सकारात्मक और नकारात्मक सामाजिक परिणाम क्या हो सकते हैं, व्याख्या कीजिए। दोस्तों इस, इसमें वही यूनिफॉर्म सिविल कोड का पॉजिटिव निगेटिव ये सब लिखना था दोस्तों, ठीक है। तो वो मैंने लिख दिया है सारा चीज़ और अंत में कंक्लूड कर दिया है, तो ठीक है दोस्तों। उसके बाद देखिए इसरो, ये, ये मैंने ये वाला नहीं किया है चूँकि पता है कि छः का यही कर दिया तो बी, बी अथवा मेथड मैंने नहीं किया, इसरो से संबंधित आया था चंद्रयान मिशन, जो इसरो देख लीजिएगा दोस्तों। हाँ दोस्तों ये बहुत देखिए DI सेक्शन आ गया, बहुत इंपॉर्टेंट। और दोस्तों बहुत आपको मैं बता दूं कि मैंने लगभग सत्तर प्लस मार्क्स का मैंने सही किया है, मैं आपको दिखाऊंगा। देखिए मैं ये, मैं इक्कीस हज़ार पर बोल रहा हूँ, ये भी बताऊंगा दोस्तों। आपको पता है दोस्तों कि मैंने C D P O mains में बहत्तर में बहत्तर स्कोर प्राप्त किया है, आप जाकर मेरा आर टी आई कॉपी वहाँ देख सकते हैं। और दोस्तों बहुत बहुत दिनों के बाद जो है तो मुझे सत्तर, सत्तर प्लस आने की उम्मीद है कि मैं बताऊंगा आप लोगों को मार्क्स यहाँ दिखा रहा हूँ। देखिए दोस्तों ये जो सात नंबर था ये स्टडी द फ्लोइंग टेबल, दोस्तों इसको मैंने नहीं किया चूँकि मुझे समझ में नहीं आ रहा था। उसमें दोस्तों होता क्या इसमें है DI में कि फंसने का डर रहता है कि अगर फंस गया तो फिर आपका आंसर गड़बड़ हो जाएगा। इस दोस्तों सड़सठ में भी थोड़ा बहुत कुछ सवालों में फंस गया था, इसलिए मैंने इस, मेरा इस बार मेन टारगेट था कि DI में नहीं फंसना है, अच्छा से थोड़ा समय देना है दोस्तों। और एक घंटा में दोनों DI दोस्तों बना लिया हूँ, बहुत सलीके से बहुत सोच समझ के मैंने सवाल सेलेक्ट किया था। देखिए ये नहीं बनाया था मैंने, इसको देख सकते हैं जाके दोस्तों मेरे आपको पेपर मिल ही गया होगा। देखिए ये दोस्तों मैंने ट्राई किया, ये देखिए हाँ ये वाला इसका अथवा वाला किया है कि what is the central angle of the sector. ये जो नीचे आपको अब दोस्तों देख सकते हैं कि नीचे दिया गया वृत्त विभिन्न मदों के तहत कैलकुलेटर के निर्माण पर किए गए व्यय को दर्शाता है दोस्तों। तो देखिए मैंने बनाया है ए, इसका मैंने आंसर दोस्तों बनाकर वहीं पर लिख लिया था। देखिए यहाँ पर राइट साइड में जब भी दोस्तों डी DI के सवाल बनाता हूँ मैं आंसर लिख लेता तो घर आके मिलाऊँ ताकि एक पीस ऑफ माइंड हो जाए कि हाँ लगभग सही है। तो देखिए दोस्तों पैंतालीस डिग्री, उसी प्रकार देखिए दोस्तों दूसरा का दो सौ छियासी पॉइंट इक्यावन इक्यावन रुपया लगभग में, तो बी का सी का दोस्तों देखिए तैंतीस रुपया, और देखिए जो डी है दोस्तों डी का तीन सौ अड़तीस रुपया, और ई दोस्तों ई दोस्तों इसमें थोड़ा सा दोस्तों देखिए डाउट है, इसलिए मैं सत्तर प्लस कर रहा बहत्तर नहीं कर पा रहा हूँ, क्योंकि दोस्तों ये कुछ है मैं जहाँ कुछ कहीं से मिलाया हूँ तो उसमें आंसर मिल नहीं रहा था। हो सकता है दोस्तों स्टेप मार्किंग में आधा से मतलब क्या बोल बोल सकते हैं कि जितना आप एग्जामिनर दे नंबर, तो इसमें छत्तीस में छत्तीस तो नहीं हो पाएगा, लेकिन दोस्तों इतना तो है कि आपको बत्तीस चौंतीस के आसपास देखिए मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए अब नेक्स्ट सवाल तक बढ़ते हैं दोस्तों। इसके बाद मैंने ये किया, इस, इसका भी मैंने अथवा किया है ये the bar graph है given below represents the additional tax collected by the state. दोस्तों ये छत्तीस का छत्तीस सही है, बहुत खुशी की बात है दोस्तों। देखिए इसमें मैंने लिख लिया है कि how much percentage दो हज़ार अठारह उन्नीस की तुलना में इक्कीस बीस इक्कीस में अतिरिक्त कर में कितने, देखिए दोस्तों।
देखिए मैंने यहाँ यहाँ भी मैंने आंसर लिख लिया था, यहाँ लिख लिया है thirty nine point eight percent, अगला का ninety six point six seven percent लगभग में, फिर दो हज़ार सोलह सत्रह वर्ष अठारह, फिर चार सौ सत्तर पॉइंट चौदह करोड़। और जो दोस्तों लास्ट का जो था, लास्ट में क्या था, किन दो लगातार वर्षों के दौरान अतिरिक्त कर में कमी का प्रतिशत सबसे कम था, तो दोस्तों इसका आंसर होगा वही पंद्रह सोलह और सोलह सत्रह। तो इस प्रकार दोस्तों देख सकते हैं कि DI में सत्तर प्लस सही है और बाकी जो है इधर जो जो जानता था उसको अच्छा से मैंने लिखा हूँ, जो नहीं भी जानता था उसको भी मैं दोस्तों जितना अपने पूर्व ज्ञान था उसके आधार पर मैंने लिख दिया है। तो दोस्तों इस प्रकार जो है GS 1 समाप्त होता है। ठीक है, कल दोस्तों आपको पता है जी एस टू का पेपर है जिसमें पॉलिटी होता है और इकोनॉमिक्स होता है दोस्तों और साइंस टेक होता है। ठीक है दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगा तो निश्चित रूप से मेरे चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। जो नए हैं जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों। जो BRISHTI IAS परिवार के मेंबर हैं ऑलरेडी दोस्तों, तो वो दोस्तों जरूर लाइक कीजिएगा। ठीक है दोस्तों, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, शुभ रात्रि।